दोस्तों, यह है 90 के दशक में उपयोग होने वाला Tv adapter, जिसका हम लोग एंटीना वायर में टीवी में इनपुट करने के लिए इसका इस्तेमाल करते थे। टीवी के चैनल पे सीधे इसको हम लोग लगाते थे। इसका उपयोग हम लोग टीवी के पीछे जो आप एक 75 ओम लिखा हुआ रहता था सिग्नल इनपुट, उस पर हम लोग लगाते थे। ये देखो, आज मैं इसको निकाल रहा हूँ। ये काफ़ी दिनों के बाद हमें देखने को मिला है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके अंदर क्या है, आज इसकी जानकारी आप लोगों को शेयर करूँ। ये देखो, इसमें दो पॉइंट होते थे वायर जोड़ने के लिए, और इसके पीछे में 75 ओम और 300 ओम लिखा हुआ रहता था, यानी 300 ओम सिग्नल इसमें इन होती थी और 75 ओम आउट होता था। अगर इसके बिना हम लोग डायरेक्ट यदि हम टीवी में इस सिग्नल को दे दें, दे देते थे एंटीना से लेके, तो सिग्नल ज़्यादा जाने की वजह से स्क्रीन पे जाली वगैरह आने लगती थी। इसके लिए इसका उपयोग किया जाता था। बोलचाल की भाषा में इसको हम लोग बैलून बोलते थे, जबकि बैलून इसका वैज्ञानिक नाम नहीं है, कहीं भी इसके बॉक्स में बैलून लिखा हुआ नहीं रहता था। आइए इसको आज देखते हैं इसके अंदर क्या है दोस्तों। तो इसको खोलते हैं। ये इसी तरह पुश किया हुआ है, यहाँ से फोर्सली इसको थोड़ा सा पुश करेंगे तो ये खुल जाएगा। ये देखो ढीला हो रहा है ये, तो ये देखो खुल गया। इसके अंदर एक कार्बन की छोटी रॉड लगी हुई जिसमें दो छेद है और दो वायर इसमें मूव करके लगाया गया है मोड़ के। ये देखो इस तरह से लगाया गया है। एक्चुअली इसमें होता क्या था, अगर हम अगर बात किया जाए कि इसका काम क्या है, तो इसमें जब हम लोग सिग्नल एंटीना से जो सिग्नल आती थी वो सिग्नल हो सकता है कि 300 के जगह 500 Omhs मिल रहा हो, और वो सिग्नल यदि हम टीवी में डायरेक्ट देते हैं तो टीवी में अच्छा पिक्चर नहीं बनाता। पिक्चर हो सकता है कि टेढ़े मेढ़े होने लगते हैं, क्योंकि उस टाइम में जो हमारा सिग्नल होता था वो आरएफ सिग्नल पे टीवी चलती थी। अब तो टीगा हर्ट्ज मेगा हर्ट्ज पे टीवी चल रहा है। तो ये वायर का काम यही था। इस जो ये बैलून इसके अंदर के जो आ, सिग्नल शॉर्ट करने का जो फंक्शन है उसे ही बोला जाता था। यहाँ से सिग्नल ही होती थी टीवी में, और जो ज़्यादा सिग्नल आता था वो इस कार्बन छड़ में जाने के बाद शॉर्ट कर जाता था। यहाँ हम लोग एंटीना वायर का कनेक्शन करते थे। अब तो देखने को भी नहीं मिलता है। आजकल तो जो भी लोग टीवी देख रहे हैं वो या तो केबल से देख रहे हैं या फिर डिश एंटीना से ही देख रहे हैं, और जिसका काफ़ी हाई सिग्नल पे प्रसारण होता है, जिसके वजह से आजकल तो एच डी टी वी आ गई है, एच डी सिग्नल आ गया है। तो ये उस ज़माने की बात है जब सिग्नल 75 Omhs में यानी रेडियो फ्रिक्वेंसी पे टीवी चलती थी।
और अभी तो एवी में चल रहा है, यानी आप जब भी टीवी चलाते हो तो एवी सिग्नल में हम लोग टीवी चलाते हैं, ऑडियो वीडियो सिग्नल, जो कि काफ़ी हाई सिग्नल होती है। और ये जो सिग्नल से टीवी चलता था उस टाइम में हम लोग मात्र 75 ओम से टीवी चलाते थे। पर उस ज़माने में ज़्यादा मज़ा आता था टीवी देखने में। आज के डेट में सैकड़ों चैनल हो गई है, बट लोग फिर भी सारे लोग तो मोबाइल की ओर ही मूव कर रहे हैं। तो दोस्तों आज मैं इसे तोड़ के भी दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या है और इसका काम क्या है। और अगर आप अभी भी आर एफ आर एफ या फिर आप अगर ब्लैक एंड वाइट टीवी चला रहे हो तो इसका उपयोग कर सकते हो वायर के जगह पे। इसके जगह इस ये एक टीवी नोब के जैसा काम हो जाएगा इससे। आप इसे तोड़ दो और सिग्नल उसमें डायरेक्ट जोड़ सकते हो वायर को। और ये देखो सिग्नल शॉर्ट इसी तरह होता था, क्योंकि किसी भी सिग्नल को जब हम किसी भी लोहे के छड़ में मूव करते हैं तो वो सिग्नल शॉर्ट हो जाता है। जैसे ये एक एयर कॉयल की तरह काम करता है। आप कोई भी सर्किट में देखते होगे जिसमें एक कॉपर वायर को गोल मोड़ के सोल्डिंग किया जाता है बोर्ड में, वो एयर कॉयल है, एयर ट्रांसफार्मर उसे बोला जाता है। तो ये भी एक एयर ट्रांसफार्मर की तरह काम कर रहा है। दोस्तों अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करना सब्सक्राइब। ऐसे ही टेक्निकल वीडियो मैं बनाता रहता हूँ। अगर आपको कोई भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप हमें बोल सकते हो, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाने का प्रयास करूँगा। तो इसे फिर से एक बार बंद कर देते हैं। जो आजकल का यंग जनरेशन है उसे तो उन्होंने तो ये देखा भी नहीं होगा, क्योंकि ये काफ़ी पुराना मॉडल का टीवी में उपयोग किया जाता था। उस टाइम में कलर टीवी तो बहुत कम ही हुआ करते थे, ये ब्लैक एंड वाइट टीवी में खासतौर से उपयोग किया जाता था। तो इसे फिर से बंद कर देता हूँ, क्योंकि अब तो ये किसी भी काम का नहीं है। मैक्सिमम टाइम में ये कभी भी उपयोग में अब नहीं आ सकेगा, क्योंकि अब जो सिग्नल का रेंज काफ़ी हाई हो चुका है। मोबाइल भी फाइव जी पे चल रहा है और टीवी भी अब गीगाहर्ट्ज़ पे चल रहा है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो यदि पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों में भी शेयर करना। कोई भी क्वेरी हो दोस्तों तो आप हमें कमेंट कर सकते हो और आप हमें फेसबुक और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।